अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शफीक और एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक घर की basement कैसे बनाई जाती है, कंप्लीट प्रोसेस डिटेल के साथ स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में शेयर करता हूं। जैसे पहला स्टेप ये है कि ये यहाँ पे घर की basement तैयार होनी है। ऊपर जो उसकी सरफेस है उसकी ये क्लीनिंग का प्रोसेस है, फालतू चीज़ें इससे हटाई जा रही हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट स्टेप में हमें इसको एक्सकेवेट करना है वहाँ तक जो हमें रिक्वायर्ड है basement की हाइट। जितनी basement की हाइट हमें चाहिए वहाँ तक इसको हमें एक्सकेवेट करके नीचे जाना है। अब ये ऑलमोस्ट इसकी एक्सकेवेशन का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको नेक्स्ट स्टेप दिखाता हूँ कि एक्सकेवेशन के बाद क्या करना है हमें। अच्छा जी, अब इस स्टेज पे क्या करना है, इस स्टेज पे हम दो काम करते हैं। सबसे पहले नंबर एक तो पहले ये काम है कि जो हमारे सेंट्री के जो प्लम्बिंग के पाइप हैं वो इसमें सबसे पहले वो डाले जाते हैं पाइप ड्रेनेज वगैरह के लिए। और सेकंड स्टेप ये होता है जो लूज़ मट्टी है उसके ऊपर कंपैक्टर की मदद से उसको कंपैक्ट किया जाता है ताकि वो मट्टी लूज़ ना रहे। जैसे ये आपको नज़र आ रहा है कि अब इस स्टेज पे इसके प्लम्बिंग के पाइप डल चुके हुए हैं और इसके कंपैक्टर की मदद से इसकी कंपैक्शन चल रही है। जैसे ये कंप्लीट हो जाएगी फिर इसका अगला प्रोसेस आएगा इसकी पीसीसी का। आए अब मैं नेक्स्ट स्टेप में आपको इसकी पीसीसी। अच्छा जी, अब हम उस स्टेज पे आ चुके हैं जब हमें इसकी पीसीसी करनी है बेड की, क्योंकि दोनों काम हम कर चुके हैं। सेंट्री के अपने हम पाइप भी डाल चुके हैं सीवरेज के, और इसकी कंपेक्शन भी कर चुके हैं हम कंपैक्टर से। अब इसकी स्टेज है इसकी पीसीसी की। इसमें आप देख रहे होंगे कुछ पोर्शन आपको थोड़े से डाउन नज़र आ रहे हैं, कुछ ऊपर नज़र आ रहे हैं। डाउन वाले जो पोर्शन है वो है जहाँ पे हमारा ब्रिक वर्क होगा, जहाँ पे हमारी जो दीवारें हैं, दीवारें यहाँ पे यहाँ से स्टार्ट होंगी, तो इस वजह से वो पोर्शन थोड़ा सा डीप है, उसमें इसकी जो पीसीसी की थिकनेस है वो ज़्यादा होगी क्योंकि वहाँ पे दीवारों ने रेस्ट करना है। अब अगली स्टेज देखते हैं। अच्छा जी, अब नेक्स्ट स्टेप पे आ गए हम। बेसिकली अब ये पीसीसी डल चुकी है, इसके ऊपर हमें अब rcc flooring करनी है। तो rcc flooring से पहले इसके ऊपर ये केमिकल कोटिंग चल रही है। इस केमिकल कोटिंग का बेसिकली पर्पज़ ये है कि फ्लोर में जो नमी आ जाती है उस नमी को ये कंट्रोल कर ले, जो सीपेज आ जाती है उस सीपेज को ये केमिकल कोटिंग कंट्रोल कर ले। चूँकि ये basement है तो basement में चारों साइडों से वैसे ये बंद होती है retaining wall की वजह से, तो सीपेज या नमी आ जाती है, तो उसको ये केमिकल कोटिंग जो है ये कंट्रोल कर लेती है। क्योंकि इसके बाद अगला स्टेप जो है वो यही है कि इसके ऊपर आरसीसी है, इसके ऊपर अब वो स्टील बनना है, तो उससे पहले इसकी ये सारी कोटिंग चल रही है। अब जैसे ये सारी कोटिंग इसकी कंप्लीट हो जाएगी तो इसे प्रॉपर एक या दो दिन देने हैं ड्राई होने के लिए। जैसे ये प्रॉपर ड्राई हो जाए फिर अगली स्टेज है इसके ऊपर फिर स्टील बंधेगा। तो अब जैसे ये कोटिंग चल रही है, जब ड्राई हो जाएगी तो फिर अगली स्टेज आएगी। जी, यहाँ पे वो स्टेज आ गई है जब हम इस पे अब आरसीसी बेड की तैयारी कर रहे हैं। बेड की तैयारी में ये स्टील है, स्टील फिक्सिंग का काम इस टाइम चल रहा है। तो आपको नज़र आ रहा है कि जहाँ जहाँ पे हमारी दीवारें आनी है, दीवारों ने रेस्ट करना है, वहाँ पे थोड़ा पोर्शन डीप है और अभी ये उस स्टेज पे स्टील बांध रहे हैं। और अभी देखें ये जो आपको साइडों पे वाटर स्टॉपर नज़र आ रहा है, ये भी इसके साथ ही बेड के साथ ही वाटर स्टॉपर वो लग जाता है। हाफ वाटर स्टॉपर जो है वो इस बेड की कंक्रीट के साथ वो हो जाएगा कवर, और हाफ जो है वाटर स्टॉपर जब इसकी वो retaining wall की पोरिंग होगी तो हाफ उस retaining wall की पोरिंग में आ जाएगा। इसमें सिर्फ यही केयर करनी है कि प्रॉपर ये हाफ पोर्शन जो है इसका वाटर स्टॉपर का वो कंक्रीट का हिस्सा, चूँकि इसका आरसीसी का बेड सारा तैयार हो चुका था, अब इसकी बेड की कंक्रीट चल रही है। अब जैसे ही अब बेड की कंक्रीट हो जाएगी फिर इसके बाद अगला स्टेप आ जाएगा इसकी retaining wall का। retaining wall की शटरिंग स्टार्ट हो जाएगी बैक साइड वाली, और उस पर स्टील बंधेगा और फिर उसकी retaining wall की पोरिंग होगी। अब इस स्टेज पे इस बेड की कंक्रीट चल रही है। अब देखते हैं कंक्रीट के बाद अगला स्टेप पे अब आते हैं, अगला स्टेप के। नहीं जी, यहाँ पे अब अगला स्टेप स्टार्ट हो गया इसकी retaining wall का। अब retaining wall की इसकी पोरिंग होनी है, उसके लिए सबसे पहले बैक साइड वाली सारी शटरिंग लग चुकी है और उसके बाद इसके स्टील फिक्सिंग का काम स्टार्ट हो गया। वो जो वाटर स्टॉपर हमने हाफ कंक्रीट में पोर कर लिया था बेड की, हाफ जो है वो इसमें पोर होगा retaining wall में, इसकी जब कंक्रीट करेंगे। तो अभी ये देखें, ये सारा आपको नज़र आ रहा है कि शटरिंग हो चुकी है वन साइडेड, जो अंदर वाली साइड की शटरिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है और इस पे ये स्टील का काम इस टाइम चल रहा है। अब अगली स्टेज में मैं आपको दिखाता हूँ कि जब इसका ये दोनों साइडों का ये शटरिंग लग जाएगी, आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे इसकी वो वो स्टील का सारा वो काम कंप्लीट हो गया। अब इसकी जो इनर साइड है उसकी अब ये शटरिंग चल रही है, ये सारी शटरिंग उसकी लग रही है। जैसे ये लग जाएगी तो फिर इसकी पोरिंग की स्टेज आ जाएगी। जी तो ये देखें, अब ये सारा काम इसका तैयार हो चुका हुआ है, retaining wall का रेडी है कंक्रीट के लिए। अब इसको फाइनली सारा ये देख रहे हैं कि ये इसमें कोई मसला मसाइल तो नहीं है, इसकी जो retaining wall है वो प्रॉपर है, और अगर कोई कमी बेशी है तो वो ये इस स्टेज पे उसको वो चेक कर लेते हैं जहाँ जहाँ पे होने वाली है वो स्टेज, ये वो स्टेज है कि जहाँ पे retaining wall की फाइनल चेकिंग चल रही होती है। और ये देखें जी, ये स्टेज आ गई है जिस पे इसकी कंक्रीट चल रही है। अब ये देखें, इसके साथ ये बेड बनाया जाता है, बेड के साथ वो ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है, चूँकि इसमें चारों साइडों पे आपने कंक्रीट करनी है, आपने उसका चारों साइडों पे पैड बनाना है जो थोड़ा सा टाइम लेता है। और इसकी चूँकि retaining wall की हाइट ज़्यादा होती है और एक ही दफ़ा में ये पोर हो रही होती है, तो इसलिए थोड़ा सा ये टाइम टेकिंग है। ये देखें, इस प्रोसेस के साथ इसे वो करते हैं बड़ी एहतियात के साथ। अगर इसमें वाइब्रेटर चलाना है तो उसकी बड़ी केयर की जाती है ताकि ये शटरिंग खुल ना जाए। तो ये इस स्टेज पे इसकी ये सारी ये कंक्रीट का प्रोसेस चल रहा है, ये देखें आप।
ये सारे इसका कंक्रीट का प्रोसेस चल रहा है। अब आ जाएं जी अगली स्टेज पे। कंक्रीट होने के बाद कुछ दिनों के बाद ये सारी शटरिंग की प्लेटें वगैरह खुल गई। अब ये हम तैयारी करेंगे इसकी छत की, इसकी स्लैब पोर करने की। उससे पहले इसका ब्रिक वर्क स्टार्ट होगा नीचे। ये वो स्टेज है जब बेड की सफाई का अब काम चल रहा है। जो शटरिंग थी खुल गई है, उन चीज़ों को साइड पे हटा रहे हैं ताकि इस पे जो है वो ब्रिक वर्क ब्रिक वर्क वो स्टार्ट करना है ताकि इसकी स्लैब पोर की जा सके। अब ये अगली स्टेज हमारी वही है, इसका ब्रिक वर्क। ये देख लें, अब यहाँ पे इसकी लेआउट चल रही है ब्रिक वर्क की। लेआउट के बाद इसकी वो प्रॉपर चुनाइयाँ लगेंगी, ब्रिक वर्क होगा और इसकी फिर स्लैब पोर की वो स्टेज आ जाएगी। ये देखिए आप, ये प्रॉपर इसकी लेआउट वाली स्टेज है, वो लेआउट वाली स्टेज चल रही है। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ शेयर करनी बड़ी ज़रूरी है कि यहाँ पे आप देखें कि ये जो ब्रिक वर्क है retaining wall के साथ भी लग रहा है। जहाँ जहाँ पे आ, हमें retaining wall है उसके आगे एक दीवार ज़रूर लगानी चाहिए ताकि कल को कोई सीपेज वगैरह होती है, कोई लीकेज वगैरह होती है तो इस दीवार से डबल प्रोटेक्शन हो जाती है। तो ये उस सीपेज को या लीकेज को रोकने में ये दीवार भी मदद करती है। ये देखें, जहाँ जहाँ पे retaining wall है उसके साथ अंदर इनर साइड पे साढ़े चार इंच की एक वॉल सेपरेट इसके ऊपर वो लगा दी जाती है। अब देखें ब्रिक वर्क का प्रोसेस है, काफ़ी हद तक कंप्लीट हो गया है, लिंटल लेवल तक आ चुके हुए हैं। तो अब इसके ऊपर बस ये लिंटल लेवल है, इसके ऊपर थोड़ी सी चुनाई लगेगी, ये जैसे आप देख रहे हैं, और इसके बाद फिर इसका शटरिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। ये देखें जैसे इसकी अब ये शटरिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका हुआ है, ये आप देख रहे हैं शटरिंग का इसका ये प्रोसेस है। जैसे ही शटरिंग का प्रोसेस ये कंप्लीट हो गई, ये शटरिंग लग चुकी है, टेपिंग हो गई है, इस पर ऑयल वगैरह लग गया है। अब इसकी स्टील की स्टेज है कि अब स्टील की स्टेज है इसके ऊपर कि स्टील कटे और स्टील इस पर बंधेगा और फिर इसके ऊपर पाइपिंग वगैरह होगी इलेक्ट्रिकल की सारी, और पाइपिंग के बाद फिर इसकी पोरिंग की स्टेज आ जाती है। अब ये देखें जैसे ये रेडी है हर चीज़ इसकी स्लैब पोर होने के लिए, पाइप डाल चुके हैं, स्टील बन चुका है, फाइनल इसकी चेकिंग हो गई है। अब इसकी ये कंक्रीट की स्टेज है। अब ये देखें हर चीज़ रेडी है, अब इसकी स्लैब की कंक्रीट हो जाएगी। अब ये देखें वो मरहला आ गया है जब इसकी कंक्रीटिंग चल रही है। मैं आगे भी इंशाल्लाह नेक्स्ट कुछ वीडियोस इस पे शेयर करूंगा जिसमें कंप्लीट Construction का प्रोसेस शेयर करूंगा। एक घर जो एक्सकेवेशन से लेके फाउंडेशन और फाउंडेशन से लेके कंप्लीट जब घर तैयार हो जाता है तो वहाँ तक का जो पूरा प्रोसेस है वो शेयर करूंगा अगली वीडियो में आपसे इंशाल्लाह। और तीन और पाँच मरला घर की Construction कॉस्ट के ऊपर भी डिटेल के साथ आने वाले दिनों में इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगा। ये देखें स्लैब पोर हो चुकी है और उसके ऊपर ये एक एक रदा लग गया है ताकि जब पानी लगाएं इसके ऊपर, क्योरिंग करें स्लैब की, तो वो पानी नीचे ना जाए। ये वो स्टेज है जब इसके ऊपर ये सारा आप देख रहे हैं पानी लग चुका है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कर दें। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।